बाहर की परिषितिया या दूसरा व्यक्ति उसमें सिर्फ हमारा ध्यानाकर्षन का काम कर सकता है लेकिन निर्ने तो हमारा ही है और उस निर्ने के लिए मैं स्वेहम जिम्मेदार हूँ, 100% जिम्मेदार हूँ और ये जो भाव विचार का निर्ने ले रहा हूं उसी के अधार पर मैं सुख्य दुख्य हो रहा हूँ, इसलिए अपने सुख्य दुख्य के लिए भी मैं 130 जिम्मेदार हूँ, एक बार ये बास हमको दिख गई स्टेप चार में, तो अगला प्रस्णा भी ये बनता है कि भई ये निर्ने में ले किस आधार पे रहा हूँ, किस आधार पर हम लोग ये पूछ रहे हैं, ये जो भाव विचार का निर्ने में सेम ले रहा हूँ, उसका आधार क्या है, किस आधार पर मैं निर्ने ले रहा हूँ, इसको जब पूछते हैं तो अपने में ये दिखाए पड़ता है कि जो भाव विचार का मैं निर्ने ले रहा हूँ, वो या तो समझ के आधार पर ले रहा हूं या समझ के आभाव में कोई माननेता बना रखी उसके आधार पर लेता हूं तो पांच में स्टेप में हम यह देखना चाहरे हैं कि यह जो निर्णय में लिया आपने भाव विचार में के संदर में उसका आधार क्या था? उसका आधार सही समझ था या समझ के अभाव में कोई मानिता थी? इसको जब देखते हैं तो यह दिखाई पड़ता है कि सही समझ के आधार पर जब मैं निन्ने लेता हूँ तो सही भाव के पक्षमें निन्ने लेता हूँ सुफ़ध भाव के पक्षमें निन्ने लेता हूँ और यह निस्चित भाव होता है समझ कि अभाव में जब मानिता के अभाव पर निन्ने लेता हूँ तो जैसी मेरी मानिता होती है वैसा निन्ने में लेता हूँ अगर मानिता सही है तो सहज भाव के पक्षमे निन्ने लेता हूँ मानिता अगर गलत है तो असहज भाव के पक्ष में निने लेता हूँ सहज भाव के पक्ष में निने लेकर सुखी होता हूँ असहज भाव के पक्ष में निने लेकर दुखी होता हूँ तो ये निश्चित नहीं है कि मैं क्या निने लूँगा जैसा कि समझ की आधार पर निन्ने लेने में निश्चित्ता थी, वैसा मानिता की आधार पर निन्ने लेने में निश्चित्ता नहीं है, मानिता की आधार पर जो हम निन्ने लेंगे वो सही गलत हो सकता है, वो मानिता पर निर्वर करेगा, इसको मैं उधारन से इसपर्ष कर अगर मैं किसी व्यक्ति के संदर्व में अपने भाव विचार का निर्ने ले रहा हूं तो इस निर्ने का अधार जो है या तो मेरी समझ है अपने बारे और उस व्यक्ति के बारे उस मानों के बारे या समझ के अभाव में मेरी कोई मानिता है अपने बारे और दूसरे वेक्ति के बारे तो अगर समझ है तो उसके अधार पर जो मैं निन्ने लूँगा वो सही भाव के प्रक्षमे निन्ने होगा स्राइज भाव के प्रक्ष में निन्ने होगा, सुखत भाव के प्रक्ष में निन्ने होगा, ऐसा निस्चित है तो अगर मैंने स्राइम को समझा है, एक मानों के रूप में दूसरे वेक्ति को भी समझा है, एक मानों के रूप में और मुझे यह समझ में आ गया कि मानों के रूप में मैं और सरीर के सहसित के रूप में हूँ, जहतने और ज़र के सहसित के रूप में हूँ मुझे ये भी समझ में आ गया है कि संबन्द पुर्वक दीनाई हमको स्विकाल होता है सहज लुप से और उस संबन्द में विश्वास का भाव सम्मान का भाव स्ने का भाव मेरे लिए सहज है सुखद है दूसरे के लिए भी सहज है सुखद है तो अब जब भी मैं दूसरे वेक्ति के संदर में अपने भाव विटार का निदने लूँगा तो सहज भाव के पक्षमे निदने लूँगा सुखद भाव के पक्षमे निदने लूँगा सामने वाला वेक्ति जाहे कोई भी तो मेरे भाव में निश्चित्ता है और वो निश्चित भाव जह है वो सहज भाव है सुखत भाव है लेकिन अगर मैंने स्वैम को नहीं समझा है दूसरे मनुश्य को नहीं समझा है अपने बारे कुछ मान दखा है दूसरे वेक्ति के बारे कुछ मान दखा है तो जो मान दखा है उसके आधार पर मैं अपने भाव विचार्थ में लेता हूँ तो अगर मैंने ये मान दखा है कि मैं अपने को देखने जाता हूँ तो किसी संप्रदाय विशेष का देखता हूँ दूसरे को देखने जाता हूँ तो किसी संप्रदाय वीचेस का देखता हूँ, एक मानो के रूप में समझ नहीं पाया हूँ, तो दूसरा वेक्ति एगर मेरे संप्रदाय को बिलॉंग करता है, तो उसके परती हमारे में नहीं का भाव आता है, को ऐसे संप्रदाय को बिलॉंग करता है, जो हमारे विरोध में है, ऐसा मैंने मान रखा है, तो उसके परति विरोध का भाव आता है, तो ये जो मेरा भाव बन रहा है, उस्वेक के परति, वो मेरी माननेता पर आधरित है, ये माननेता अगर सही होगी, तो मैं सही भाव के पक्षमिनी ने लूँगा, माननेता अगर गलत होगी, तो गलत भा तो यह बात तो सही है कि कोई भी वेक्ति के पर्ति स्नेह का भाव रखना है, चाहे हो हमारे संप्रदायका हो चाहे ना हो, इसको जब हम अप्लाई कर रहे हैं, ऐसे वेक्ति के पर्ति जो हमारे संप्रदायका है, तो मैं सही भाव के पक्षमे निर्न ले रहा हूँ, लेकिन इ करता है या इसे संप्रदाय को विलों करता है जो हमारे विरोधी में माना वहा उसको तो उसके परती मेरे में विरोध का भाव आता है तो अपने संप्रदायवाले के संदर्ब में हमारा माननेता सही है तो उसके परती सिने का भाव रखना है दूसरे परदायवालों के बारे में मेरे माननेता गलत, उसके पर तीविरोध का भाव रखना, तो जैसा हमारा माननेता है, वैसा हम भाव विचार का नीने ले रहें, जो सही गलत हो सकता है, तो वहाँ निश्यत नहीं है लेकिन अगर मैंने स्वैम को समझा है दूसरे मानों को समझा है तो अब मैं जो निनने लोंगा वो सहज भाव के पर्चमे निनने लोंगा सम्मान के भाव के पर्चमे निनने लोंगा कि जब भी मैं किसी के प्रस्टिय अपने भाव विचार करने ने का गाहूं, जो step 4 में हम लोगों ने देखा था, तो उसका आधार क्या है? उसका आधार अपने को समझना और दूसरे को समझना है, या समझ की अभाव में अपने बारे कोई मान रता है, इस बात को देखने का काम करेंगे, तब ये पता चलेगा जीरे देरे कि इस जो हम गलत नहीं लेते थे, जो हम अपना भाव भी गाषाणते थे, उसका कारण ये था कि उस वस्तु के बारे उस वास्तुक्ता के बारे हमने कुछ गलत मान रखा था है और उसका कारण ये है कि उसके बारे हमारी समझ नहीं है उसको मैंने ठीक से समझा नहीं है इसलिए अंत्रक्रकत्वार देखेंगे तो उपाय क्या है उपाय है कि हम हर वास्तित्ता के वारे ठीक ठीक समझने हर वास्तित्ता के वारे ठीक ठीक समझने ठीक ठीक समझ लेंगे तो हर एक के परती हमारा भाव सही होगा सही भाव के पक्षमे हम दिनने ले पाएंगे, सही विचार के पक्षमे दिनने ले पाएंगे उसी बात को हम लग ने शुरू में इका था कि अगर हमको जनतर सुप्रवक जीना है तो जितना भी हमारा जीने का फैलाव है हर जगा हम सही समझ सके उन वास्तिक्ताओं को समझ सके जीन के साथ हमारा जीना है और चुकि हमारा जीना पूरे अस्तिक्त के साथ है इसलिए पूरे अस्तिक्त को समझना जरूरी है तो वो जो बात कहा रहे थे वो step 5 में आकर response होती है कि अगर हम पूरे अस्तिक्त को समझ ले तो हर वास्टिक्ता के साथ जीने के संदर में हम अपना भाव विचारी नीनने कर सकते हैं हर एक वास्टिक्ता के परसी सही भाव रख सकते हैं, सही विचार रख सकते हैं और इस आधार पर हम अपने में आराम में रह सकते हैं, सुखी रह सकते हैं और दूसरों को भी शुक्री करने के लिए काम कर सकते हैं, तो इस तरह से वो बात जुटती है, उसे को भी आगे हम लोग और स्टेफ छे और साथ में ज़्यादा साफ करेंगे, बद स्टेफ पांच में हमको यह काम करना है, कि इस संजो मैं निल्ने ले रहा हूं अपने भाव विचार का, इसके लिए मैं सहम जिम्मेदार हूं, अब देखना है कि इस बास्तिकता को मैंने समझा है, समझ कर उसके अर्थ में अपने भाव विचार का निल्ने ले रहा हूं, या समझ कि अभाव में कुछ मानिता बना आज़ी भाव के पकस्में नेन देता हो। समझ कि अभाव में जब भी मानिता की अध्याखा पर नेनने देता हो। अज़ी भाव के पक्षमें नेन देता ह। इतनी बात को हम लोग को इसे से 5 में देखना है। करेंगे जो भी हमको दिखाए पड़ा उसको कल शेयर करेंगे तो इसके साथ अभी बागी लोगों के जो भी अब्जर्वेशन्स हैं स्टेप चार तक उसको सुनेंगे कही लोग है